हलो दोस्तों स्वाकत है मेरी चैनल पे तो दोस्तों आज हम बनाने वाले हैं एक और वीडियो जिसमें हम आपको बताएंगे कि किस तरीके से आप बहुत इजिली अपने ही घर पे अंड़कड़ी बना सकते हैं तो पूरा वीडियो देखना और वीडियो का लाश्ट का हिसा मैंने यहाँ पे आपको दिखा दिया है कि किस तरीके से हमने अंड़कड़ी बनाया और देखे कितना अच्छा बनके त्यार हुआ है कितना अच्छा लग रहा है देखने में और यह उतना ही ज्यादा टेस्टी लगता है खाने में तो अभी हम आगे दिखाते कि किस तरीके से हमने यह रेचिपी बनाया है और किस तरीके से आप अपने घर के इसको बना सकते हैं तो वीडियो को करते हैं शुरू तो अभी आप देख सकते दोस्तों कि हमने एक कडाई में तेल गरम करने के लिए रखा है और अंडा हमने पहले ही उबाल रखेते हैं तो अंडा उबाल के इस तरीके से चीरा लगा के फिर हम इसको फ्राइ कर लेना है तो दीके शारी इन डिरिस मीं एड कर लेना है उसके बाद थोड़ा सामें हल्दी आड कर लेना है और पिर थोड़ी देर इसको मिक्स कर के कुछ टाइम तक इसको फृऔže कर लेना है ज्बाँ टाइम इसको फृऔı कर लेना है एक मिनित के अंदर ही प्राई हो जाएगा अच्छे से तो दोस्तो अभी आप देख सकते हैं हमारा अंड अच्छे से फ्राई हो चुका है और अभी हम इसको निकाल के अलग से रख लेंगे तो देख सकते हैं दोस्तो अंड फ्राई करने के बाद जो तेल बचा है इसी तेल से ही हम सब्जी बना लेंगे क्योंकि काफी सारा तेल इसमें अभी भी बचा हुआ है और सबसे पहले हमने देखी इसमें तेजपत्ता एड़ कर दिया है और अभी हम इसमें जीरी का छौक भी लगाएंगे अभी दोनों चीजों को कुछ टाइम तक हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे थोड़ा सा यहां पर हम काली में चैट कर रहे हैं और अभी हमें इसमें मसाला एड़ कर लेना है तो मसाले में आप देख सकते हैं टमाटर की पेस्ट और च्याज लसन और अद्रक की पेस्ट दोनों अलग-अलग बनाके हमने इसमें एड़ कर दिया है जीरी की छोकम में पहले ही लगा दिया था और अभी जो मसाला मनीट में एड़ करा है इसे पाँच मिनिट तक अच्छे से पका लेना है में अच्छे पकाना है क्योंकि मसाला आप जितनी अक्छी तरीके से पकाएंगे उतनी ही आपती सब्जी में टेस्ट आएगा तो मसाला पकाने के टाइम पर ध्यान रखना है पांच मिनिट के करीब इसको पका लेना है अगर मसाला सूकने लगे तो थोड़ा-थोड़ा पानी इसमें एड़ कर सकते हैं और मसाले को दोबारा से मिक्स करके कुछ टायम तक और इसको पका सकते हैं तो अभी देखी कितना अच्छा उबालाया हुआ है तो दोस्तों काफी टायम हो चुके हैं मसाला पकाते हुए और अभी थोड़ा सा मिक्स कर लेना है और उसके बाद इसमें मसाला में एड़ कर लेना है जैसे हल्दी नमक धनिया वगेरा यह सारी चीज़े हम इसमें एड़ कर लेंगे तो सबसे पहले हम इसमें आदी चम्मच धनिया पाउडर एड़ कर रहे हैं थोड़ा सा मिक्स कर लेना है दोनों चीजों को और फिर इसमें पड़ेगा लाल मिर्च पाउडर और नमक तो पहले इन दोनों चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेना है और उसके बाद फिर हम इसमें लाल मिर्च पाउडर एड़ करेंगे तो अभी देख़िए हमने एक चमज लाल म्र्च पाउडर एड कर लिया है ठोड़ा सा लाल म्र्च पाउडर हमने और एड कर दिया है तो आप अपने सलच अनुसार सारी मसाला पगेरग अड़ करना है आपको जैसे हम एड़ कर रहे हैं उस तरीगे से नहीं आपको जैसा रखना है सबजी बनाना है जिस तरीके से बैसे आपको एड़ करना है तो यहाँ पर आदी चमश हमने नमक एड़ करा है और अभी इन सारी चीजों को हमें मिक्स कर लेना है तो काफी टाइम हो चुका है मसाला भी हमरा अच्छे से तियार हो गया है और अभी हम इसमें आलू की दो-तिन पीश हम इसमें एड़ कर देंगे आप अगर चाहे तो बिना आलू के भी अंड़ा कड़ी बना सकते हैं लेकिन अगर आप आलू डालेंगे तो आलू का थोड़ा अलग टेस्ट और आपको मेलेगा खाने में तो आप चाहे तो आलू भी एड कर सकते हैं तो अभी देखिया आलू आड करने के बाद फोड़ा का हम ने अच्छे से इसको मिक्स कर लिया है और अब हम इसमें पानी आड करके कुछ टाइम तक इसको अच्छे से पका लेंगे फिर लास्ट में जाचे हम इसमें अंडा एड़ कर देंगे उसके बाद हमारा अंडा गड़ी बनके तियार हो जाएगा तो सबसे पहले हम इसमें पानी एड़ कर देते हैं तो दोस्तो पानी भी आपको अपने हिसाफ से एड़ करना है जितना आपको तरी रखना होगा उस हिसाफ से आपको पानी एड़ करना है इसमें तो हम थोड़ा सा कम तरी बनाएंगे इसमें तो थोड़ा सा कम एड़ करेंगे तो देखिए दो कटोरी पानी हमने इसमें एड़ कर दिया है और यह फाइनल है इतना ही पानी हम इसमें रखेंगे और इसमें हमारा अच्छा खासा तरीवन के तियार हो जाएगा तो आंड़ा भी एक बार में हम एड़ कर रहे हैं आप चाहिए थो सबजी बनने के लाष्ट में भी एड़ कर सकते हैं तो दोस्तो पांच मिनिट पूरे हो चुके हैं और अभी देखिए हमारे सब्जी में कितना अच्छा उबाल आया हुआ है और सब्जी भी हमारा लगवग बनके ट्यार हो गया है थोड़ा सबस हमें और पका लेना है ढखका निकालने के बाद और इसी में अभी हमें धनिया प सब्सक्राइब बनके त्यार हो गया है और खाने में भी बहुत ही अच्छा लगने वाला है सब्जी हमारा तो इस तरीके से आप भी अपने घर पर अंडाकडी बना सकते बहुत इजिली तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताना अगर वीडियो पसंद आया तो दोस्तों देख सकते हैं फाइनल लुक कुष हमारा इस तरीके से बनके त्यार हुआ है सब्जी जिसमें आप देख सकते हमारा सब्जी कितना अच्छा लग रहा है और खाने में भी कितना अच्छा यह लगने वाला है तो चाए आप चाबल के साथ खाए या रोटी की साथ दोनों के साथ ही आप खा सकते हैं इसलिए हमने थोड़ा सा सूका सूका बनाया था सब्जी तो थैंक्यू दोस्तो वीडियो देखने के लिए मिलते हैं फिर ऐसी एक नेक्स्ट वीडियो पर है